हेलो हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सबका इंडी मसाला पॉडकास्ट के एक नए एपिसोड में और मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त Amit Shekhar Indimasala. तो आज 16 अप्रैल 2022 की शाम इंडी मसाला पॉडकास्ट में आपका बहुत बहुत स्वागत है, जहाँ पे हम बात करते हैं हेल्थ, फिटनेस और अवेकनिंग की। तो आज की टॉपिक अवेकनिंग वाली है। ज़िंदगी के कुछ ऐसे मायनों के बारे में पड़ताल करेंगे, खोज करेंगे, जो शायद हम अक्सर अपनी भागदौड़ की ज़िंदगी में नहीं कर पाते हैं। और जब ये जीवन ख़त्म होने लगता है तब जाके ये ख्यालात लोगों के दिमाग में आते हैं। तो पिछले वीक में एक मूवी देखी गई। मूवी का नाम है द परसुइट ऑफ हैप्पीनेस। 2006 की मूवी है। आईएमडीबी पे इसको 10 में से 8 अंक मिले हैं। बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ विल स्मिथ का, जिन्होंने इस कैरेक्टर को प्ले किया। कैरेक्टर का नाम है क्रिस गार्डनर। एक सच्ची रियल लाइफ स्टोरी है। क्रिस की गरीबी में स्ट्रगल के दौरान अपनी पत्नी से सेपरेशन हो गई और कैसे उन्होंने अपने बेटे के साथ वो मुश्किल वाला समय बिताया और सक्सेस को हासिल किया, खुशी को हासिल किया। तो इसमें विल स्मिथ के बेटे ने भी उनके साथ जेडन ने एक्टिंग की हुई है। बहुत ही शानदार मूवी लगी मुझे और ये भी अफसोस हुआ कि काश मैंने इसे पहले क्यों नहीं देखा था। That also made me think कि what makes a good life. एक अच्छी ज़िंदगी, एक खुशहाल ज़िंदगी किन चीज़ों से बनती है? क्या पैसे, पावर, पोजीशन, ये चीज़ें चाहिए हमें? कौन सी चीज़ें हैं जो कि जैसे हम जीवन में आगे बढ़ते हैं तो हमें वो हेल्दी रखती है और हैप्पी रखती है? तो मोस्टली लोग सोचते हैं कि पैसा जो है और शोहरत, ये दो चीज़ें इंसान को खुश रखने के लिए काफ़ी है। आप भी शायद सोच सकते हैं। हालांकि आप अगर ऐसा सोचते हैं तो आप मिस्टेकन है। कहना है रॉबर्ट वेल्डिंगर का, जो कि एक साइकियाट्रिस्ट है। ये डायरेक्टर हैं एक 75 साल पुरानी, पुरानी नहीं बोलूँगा, 75 साल से चल रही स्टडी के, जो कि स्टडी है एडल्ट डेवलपमेंट के ऊपर में। और ये 75 साल की डेटा है जो बताती है कि सही वास्तविक खुशहाली और वास्तविक सेटिस्फैक्शन जो है वो किन चीज़ों से मिलती है। तो अगर आप चाहते हैं कि आप हेल्दी रहें, खुशहाल रहें, तो किन चीज़ों पे हम अपनी एनर्जी को और टाइम को फोकस करें, इसके ऊपर हम आज बात करने वाले हैं। तो मिलेनियल से जिनको, जिनके जन्म उन्नीस सौ इक्यासी से लेकर उन्नीस सौ छियानवे तक के बीच में हुई, मान लीजिए 26 से 41 साल की उम्र के जो लोग हैं, मैं जेनजी में आता हूँ क्योंकि मेरी जो जन्म थी, सॉरी मैं जेनजी में नहीं आता हूँ, जेनजी में मेरे बच्चे आएंगे जिनके जन्म 1997 से 2021 में हूँ, मैं जेनेक्स में हूँ, तो कभी उसके बारे में अलग से बात करेंगे। तो जो मिलेनियल्स हैं, जिनकी जब मतलब 26 से 41 साल की उम्र, उनसे पूछा गया कि आपके हिसाब से जीवन में सबसे इम्पॉर्टेंट गोल कौन से हैं। 80% ने बोला कि जीवन का सबसे इम्पॉर्टेंट गोल है धनवान बनना। उसमें से 50% लोगों ने यह भी बोला कि फेमस होना भी बहुत बहुत ज़रूरी है।
तो अगर आप अपने आजू बाजू में देखें तो हमें कॉन्स्टेंटली ये बताया जाता है कि खूब काम करो, खूब पुश करो अपने आप को, अचीव करो ज़्यादा से ज़्यादा। और अगर शायद आप ये सब चीज़ें करें तो आपकी लाइफ शायद अच्छी हो सकती है। यही सोच है, इसीलिए लोग पुश करने को बोलते हैं हमें हमेशा। बट कभी हमारे जो पूर्वज थे उनमें से कुछ लोगों ने सोचा क्यों ना हम एक पूरी इंसान के जीवन काल के दौरान खाली एक इंसान नहीं, एक बड़े से ग्रुप को देखें, आ, उनके उनके युवावस्था से लेकर के टीन एज ईयर से लेकर के बुढ़ापे तक कैसे उनके ज़िंदगी में हेल्थ और हैप्पीनेस कैसे घटती बढ़ती है और क्या फैक्टर्स हैं उसके पीछे आते हैं। तो शुक्रगुजार हूँ, थैंकफुल हूँ the Harvard study on adult development का, जो कि पिछले पचहत्तर साल से चल रही है, दुनिया की लॉन्गेस्ट स्टडी है। इसमें 724 मर्दों को सिलेक्ट किया गया था और उनसे हर दो साल के अंतराल पे उनसे कुछ चीज़ें पूछी गई, जैसे उनके काम के बारे में, उनके घर में उनकी लाइफ कैसी चल रही है, उनका हेल्थ कैसा है और उनकी जीवन कैसे कैसे टर्न ले रही है, किस तरह से वो नए नए मुकाम पे पहुंच रहे हैं। तो बहुत बहुत ही रेयर स्टडी है, क्योंकि किसी भी इतनी लॉन्ग टर्म की स्टडी में लोग ड्रॉप हो जाते हैं, फंडिंग स्टॉप हो जाती है, रिसर्चर्स मर जाते हैं, जो स्टडी पॉपुलेशन के लोग हैं वो मर जाते हैं। और ये जो स्टडी है इसमें several generation of researchers have worked and luckily this study survived and thanks to the grit and determination of people at Harvard. आज के डेट में 724 में से 60 लोग अभी भी जिंदा हैं और आज भी वो स्टडी के हिस्सा है, क्योंकि स्टडी अभी भी चल रही है और ये जो जिंदा लोग हैं they are in their nineties. अब उनके 2000 से ज़्यादा जो बच्चे हैं, इन 90 लोगों के जो बच्चे हैं, उनकी फीडबैक ली जा रही है। तो रॉबर्ट वेल्डिंगर साहब का बोलना है कि वो इस स्टडी के चौथे डायरेक्टर हैं। चार लोग इस स्टडी पे काम करते करते रिटायर हो गए। इस स्टडी की शुरुआत हुई थी 1938 में। इसमें दो ग्रुप लोगों के चुने गए थे। एक थे काफ़ी अच्छे परिवार से आने वाले पढ़े लिखे हार्वर्ड के सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स, और दूसरा बॉस्टन के सबसे गरीब इलाके में रहने वाले बच्चे सेम एज ग्रुप के, जिनको रहने के लिए अपना खुद का घर नहीं है, घर में रनिंग वाटर नहीं है, मतलब बहुत ही डिफिकल्ट वाली सिचुएशन, बट उनमें कुछ पढ़ाई की ललक देखी गई। तो जब स्टार्ट ऑफ स्टडी हुई तो वहाँ टीनेजर्स से उनकी इंटरव्यू की गई, उनका मेडिकल रिकॉर्ड पूछा गया, उनके घर पे विजिट किया गया, उनके पेरेंट्स से इंटरव्यू लिए गए। बाद में यही टीनेजर्स आगे की लाइफ में जाके कुछ फैक्ट्री वर्कर्स बने, कुछ लॉयर्स बने, कुछ ईंट बनाने वाले, कुछ डॉक्टर्स बने। इनमें से एक तो अमेरिका के प्रेसिडेंट भी बन गए, नाम पता नहीं, डिस्क्लोज नहीं किया गया। कई सारे अपने जीवन में आगे जाके अल्कोहलिक्स हुए, कई स्किज़ोफ्रेनिक हो गए। कुछ सोसाइटी की जो लैडर है, जो प्रसिद्धि है, जो सक्सेस का जो लैडर है, सीढ़ी, उसको चढ़ते गए, बहुत ऊपर तक पहुंचे और कुछ ऊपर से चढ़कर ऊपर पहुंचकर फिर नीचे भी गिरे। तो हर दो साल में इनसे इंटरनल इवैल्यूएशन की गई, लाइव इंटरव्यू किए गए, मेडिकल रिकॉर्ड्स चेक किए गए, डॉक्टर से बात की गई, उनका वीडियो टेप किया गया, उनकी पत्नी, उनके बच्चों से, परिवार के क्लोज सदस्यों से उनके बारे में बातचीत पूछी गई। तो इस पचहत्तर साल पुरानी चली इतनी डिफिकल्ट स्टडी का सबसे जो मेन क्रक्स है, क्या खुश रहने के लिए और हेल्दी रहने के लिए क्या चीज़ें चाहिए? क्या वेल्थ चाहिए, फेम चाहिए, हार्ड वर्क चाहिए? जी नहीं। अगर आप ये सोच रहे हैं तो आप गलत हैं। सबसे पहली, सबसे शानदार चीज़ जो निकल के आई कि good relationship relationships keeps us happier and healthier period. तो अच्छी स्ट्रॉन्ग कनेक्टेड रिलेशनशिप जो हैं वो हमें जीवन में हेल्दियर भी रखती हैं और हैप्पियर भी रखती हैं, स्वस्थ भी रखती हैं, खुशहाल भी रखती हैं। दूसरा, social connections are good for each and every human being. Loneliness skills, अगर आप अकेले हैं तो आप जल, जल्दी मर जाएँगे। आपका सोशल स्ट्रक्चर, आप सोशली कितने कनेक्टेड हैं अपनी फैमिली से, अपने फ्रेंड से, अपनी कम्युनिटी में, सोसाइटी में, ये डिसाइड करता है कि आप कितने खुश रहेंगे और कितने फिजिकली हेल्दियर भी रहेंगे। तो जो लोग लेस कनेक्टेड हैं उनकी लाइफ कम हो जाती है, इस स्टडी के दौरान देखा गया। जो लोग एकांत लोनली लोग रहते हैं उनकी हेल्थ डिक्लाइन हो जाती है बड़ी जल्दी मिडिल लाइफ के दौरान ही, as compare to people who are very well connected. Lonely लोग, अकेलापन महसूस करने वाले लोगों में ब्रेन फंक्शन भी डिक्लाइन होती है और उनकी लाइफ स्पैन शॉर्टर होती है as compare to people who feel they are connected. Sad fact, but metros और सिटी लाइफ में लोनलीनेस बहुत ही एक बड़ी समस्या बन के उभर रही है। आप भीड़ में अकेले हो सकते हैं, आप शादी में अकेले हो सकते हैं। ये भी ज़रूरी नहीं कि आपके नंबर ऑफ फ्रेंड्स कितने हैं, बट ये ज़रूरी है कि ये जो रिलेशनशिप है वो कितना कनेक्टेड है, कितना स्ट्रांग है। और living in any conflict long term is not good for health, it's really bad for health and high conflict marriages are disasters. And इसमें अक्सर लोगों की जीवन जो है हैप्पीनेस, हेल्थ दोनों डिक्लाइन होती है। Living in midst of good warm relationship is protective. तो आप कितना सुखद एहसास महसूस कर पा रहे हैं अपने रिलेशनशिप में, आप कितना प्रोटेक्टेड महसूस कर पा रहे हैं, ये आपकी हेल्थ और हैप्पीनेस दोनों को प्रोटेक्ट करता है। The people who are most satisfied in their fifties with their relationship tend to be happier when they are in eighties also. तो अगर आप उस उम्र के परिवार में हैं जहाँ पे पचास के आसपास हैं और अभी आपके जो रिलेशनशिप हैं आपको बहुत सुखद एहसास दे रहे हैं, तो आप अस्सी तक कंटिन्यू करेंगे अच्छे से, ज़्यादा चांसेस इसके। People feel better despite physical pain when connected and worse when lonely. तो दर्द तो होना है, ये शरीर है, इसमें बीमारियां आएंगी, एक्सीडेंट होते हैं जैसे जैसे आप आगे बढ़ें। तो जो लोग कनेक्टेड हैं, जिनको एक सपोर्ट सिस्टम फील होता है, वो दर्द को ज़्यादा आसानी से झेल जाते हैं as compare to people who feel lonely, उनको दर्द भी ज़्यादा होता है। तो अच्छी गुड रिलेशनशिप ना केवल हमारी शरीर को प्रोटेक्ट करती है बट हमारे ब्रेन को भी प्रोटेक्ट करती है। तो अगर आप एटीज़ में हैं और आप कनेक्टेड डिपेंडेबल रिलेशनशिप में हैं और आप खुद को सपोर्टेड फील करते हैं तो आपकी मेमोरी शार्प होती है। Memory decline is seen less in people who are connected and are are not in a conflict marriage अगर आप कॉन्फ्लिक्ट मैरिज हैं तो आपकी जो uh, में हैं तो आपकी मेमोरी के डिक्लाइन होने के चांसेस हैं ज़्यादा। कई बार ये भी देखा गया कि ऑक्टोजेनेरियंस जो कि अस्सी साल की उम्र के लोग हैं पति पत्नी दिन रात आ, आप, आपस में एक दूसरे से लड़ते रहते हैं। लेकिन अगर उनको मालूम है कि इस लड़ाई से कुछ फ़र्क नहीं पड़ता अगर उनको लगता है कि अगर मुसीबत का समय आए तो हम दोनों एक दूसरे का साथ दे सकते हैं और अगर ये भरोसा है तो उनकी मेमोरी पे इसका कोई असर नहीं होता है and they continue to have sharper memories so close relationships are good for health and happiness वापस रिपीट करना चाहूँगा close relationships are good for health and happiness अब रिलेशनशिप्स ना तो सेक्सी होते हैं, ना गॉर्जियस होते हैं, ये मेसी होता है, ये कॉम्प्लिकेटेड होता है, इसमें बहुत सारा हार्ड वर्क करना होता है आपको फ्रेंड फैमिली जिससे ये रिलेशनशिप चल सके और ये लाइफ लॉन्ग है, ये कभी रुकता भी नहीं है। तो चाहे आप तेरह साल के हों, अट्ठारह साल के हों, पच्चीस के हों, चालीस के हों, क्या साठ को, साठ के हों, आपको क्या करना चाहिए? तो एक जो सीधी सीधी सलाह रॉबर्ट वेल्डिंगर साहब देते हैं कि जो स्क्रीन टाइम है उसको कट करके face to face face time में लेके आए, चाहे वो फ्रेंड्स हों, फैमिली हो, कम्युनिटी हो, reaching out to family member जिनसे दो साल में, तीन साल में बातचीत नहीं, उनसे फ़ोन करके पूछना आप कैसे हैं, क्या कर रहे हैं। तो फैमिली में फ्यूड्स होते हैं, झगड़े होते हैं, ग्रजेस होते हैं, उनको लेकर चलने की ज़रूरत ज़्यादा नहीं है। मार्क ट्वेन साहब का कहना है, अक्सर उनको लोग कोट करते हैं कि there is in time, समय है ही नहीं, लाइफ इतनी छोटी है कि आप झगड़े, माफ़ी, दिल जलाना, किसी को तू तू मैं मैं करना, इन सब के लिए समय है ही नहीं। खाली समय है तो खाली केवल प्यार करने के लिए, और अभी इस समय में इसकी बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। So the good life is built with good relationship. इसी के साथ आज की टॉक को ख़त्म करना चाहूँगा। मुझे बहुत अच्छा लगा इस रिसर्च को पढ़ने में, इसके डीप में जाने में, और भी कोशिश जारी रहेगी। लेकिन आप सबसे वापस वही एक रिक्वेस्ट है कि पैसा, fame, position, invest in good relations, invest in good friends, spend time. एक और चीज़, रिश्ते तोड़ना बहुत आसान है, किसी को फायर करना बहुत आसान है, बट कोई परफेक्ट नहीं है, तो सबको तो मौका मिलना ही चाहिए और मौका आपको देना ही चाहिए, चाहे वो लाइफ हो, रिलेशनशिप्स हो, आपके साथ काम करने वाले लोग हो। ऑल द बेस्ट. कल मिलते हैं एक और टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much, bye bye.